दोस्तो अड़वर्चल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो आज किस वीडियो के अंदर Android phone की चार ऐसे खुफिया ट्रिक के बारे बताऊंगा जो 99% Android user ये चार खुफिया ट्रिक के बारे में नहीं जानतूंगे ना आपको किसी ने भी नहीं बताया होगा दोस्तो यदि Android phone की चार खुफिया ट्रिक के बारे में जान लेते तो Android को यूज़ करने का बिल्कुल तरीका बदल देंगे और Android की दुनिया में काफी जादा टहल का मचा सकते हैं क्योंकि दोस्तों यह जो चारो ट्रिक है ना Android phone के अंदर बहुती कमाल की है पलस आप सभी के लिए काफी जादा useful है यदि दोस्तों जानना चाते हैं तो वीडियो को देखते रहें तो चलि मैं आपको बता देता हूँ मैं कल लिए तब वीडियो स्टार्ट हैं मेरे नाम सितारे और आप देख रहें होगा यूटूब चैनल दोस्तों यदि जानना चाते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कीज़ेगा 5000 लाइक का टारे किता है इस वीडियो पर लाइक कर दीज़ेगा और चैनल कर लिज़ेगा सबस्क्राब ये नोटिफिकेशन अना और लोटिफिकेशन दवा दीज़ेगा और इस वीडियो वे शेयर करें और कॉमेंट में लेकिए चारो खोफे ट्रिक में से कौन सा आपको सबसे बेश्ट लगा तो बस ये छोटी सी काम करने के बाद चले मैं आपको सबसे पहला ट्रिक में बता देता हूँ जो एंडुराइट फॉन के अंदर है लेकिन अभी तक यूज़े नहीं क्या होगा जैसे कि दोस्तों फोर इक्जामपल मैं वार्टसप के अंदर हूँ और मैं चाहता हूँ कि रिसेंट अप्लिकेशन मैंने आपिन किया था वो पिले स्टोर तो मैं क्या करूँगा कि फीजिकल बटन को दो बार टैप करूँगा ना तो मैं इस धर से उधर जंप कर सकता हूँ जैसे कि आपे देख सकते हैं तो यह ट्रिक के बारे में 99% Android user नहीं जानते होंगे तो इस वीडियो के बाद आपको पता चल गया होगा तो यह ट्रिक को जरूर फायदा उठा है जिसका नाम है volume notification तो यह application का लिंग वीडियो के नीचे description देखोंगे तो इस आपको install करने के बाद यहाँ पे आपको activate कर दिना होगा तो जैसे activate करने के बाद नीचे scroll down करेंगे ना तो यहाँ पे आपको volume control का आपको option मिल जागा volume are done कर सकते है volume बढ़ा सकते हैं तो यह मुझे बहुत ही कमाल की trick लगा तो यह भी आप android phone के अंदर use कर सकते हैं यह दिया आपका volume done button खड़ाब हो जाता ना तो आप service center में नहीं जाए क्योंकि पैसा जादा लग जाएगा यह trick की मदद से आप use कर सकते हैं तो बहुत ही कमाल की है तो चले मैं आपको तीसरा trick के बारें बता देता हूँ जो काफी awesome है तो समसे पहले क्या करना होगा वर्टसप को open करने के volume done button अब बटन को जो है ना तीन सिकेंड होल्ड करना होगा जैसे कि मैंने यह आपे hold कर रहा हूँ जब भी awesome को open करना ना तो यहाँ पे आपको तीन सिकेंड होल्ड करना तो बंद भी हो जागा तीन सिकेंड आपको यहाँ पे दवाना है तो आपका चालो हो जागा यह trick का फायदा उठा सकते हैं तो यह trick को कैसे use करना है तो सबसे पहले क्या करना होगा अपने mobile के setting में जान होगा और यह volume की देख रहे ना shortcut तो उपर में अनेबल कर लिजे नीचे भी अनेबल कर लिजे और यहाँ पे जाना होगा तो color में आपको चूस करने के बाद आपका काम हो गया setting हो चुका तो जैसे वर्सप को open करेंगे तो तीन सिकेंट जो ना volume बटन को जो है ना आप यहा क्वाइट फॉन की सबसे बेश्ट ट्रिक माना जाता है तो चली मैं आपको बता देता हूं दोस्तों आप तो पबजी गेम खेलते या को भी गेम खेलते तो आपके मोबाल में जो ना low quality वज़े से गिराफिक जो ना काफी कम आता है quality गेम का जो इतना काफी खड़ाब होता लेकिन दोस्तों ये ट्रिक की मदद से जो ना आप अपनी गेम की quality जो ना काफी awesome बना सकते हैं काफी cool बना सकते हैं बीना कुछ application का तो आपको सबसे पहले अपनी mobile के setting में जाना होगा और जैसे setting में जाने के बाद यहाँ पे system में जाने के बाद double option में जाना होगा जैसे double option option जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो ना यहाँ पे लिखना होगा 4X जी हाँ जैसे 4X लिखेंगे ना तो ये setting आपको दिखने को मिल जागा इसको click करना है और जैसे click करने के बाद दोस्तों इसे आप simple enable करने जागा तो जैसे enable करने के बाद जबी आप game खिलते है ना को भी PUBG हो या को भी गेम हो तो उसका गेम क्वालिटी जो है आपको काफी अच्छा मिलेगा इतना HD क्वालिटी मिलेगा जो आप सोची भी ने सकते हैं तो ये ट्रिक का फायदा जरूर ठाजियां तो दोस्तो आसा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद देया होगा यह दो दोस्तो यह Android फॉन की चारो ट्रिक में से कौन सा सबसे बेश लगा जरूर कॉमिट कीजएगा दोस्तो अमीद करता हूँ वीडियो पसंद वीडियो के लाइक कीजएगा शेर कीजएगा चैनल का लिजएगा सबस्क्राब बटन दवा दिजएगा ओन लोटिफिकेशन तो फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो में अपना ख्याल देखे टेक केर और गुडबाई